हम अपना kitchen design करें के था किरां दिजाइन हम नहीं यहां तका का अपना last CH3 काउंटर ने यह था पीछे में कांटर और शल्फ ढ definitive यहार ते रहिए ते रफ्रिज्रेटर तो रहे सेट्थ मैं इसके बात काम करना है इसके लिए हमें elements इसके अंदर import करने हो गए तो पहले import करने के लिए देख सकते हो हॉप के अलगला पैटर्न यहां पर आ जाएंगे आप यहां से अपना सेलेक्ट कर सकते हो जो सा आपको चाहिए स्री बरना चाहिए यह भी अच्छा आता है आपका ठीक है यह आप कलेक्शन पर जा सकते हैं कलेक्शन में आपको एक साथ काफी देर सारे मिल से डाओं यहां पर नीचे आएंगें अब देख सकते हो कंपोनेंट हमाए पास आए पहले से मैं यहाला सेलट करता हूँ यहाला ले रहा हूं इसमें क्या है आपकाँ गर्शन अपने आप आरह है तो यह जाधा बटा सूट करेगा हमारे लिए तो हमने इसको इंपोर्ट कर तो इसमें आपको बन जोंगे वो अपने आप मिल जाएंगे तो इसको इंपोर्ट किया हमने ओके आगया इंपोर्ट होगे अब मैं इसको पहले एक कॉर्णर पर टाइस कर देता हूं कॉर्णर से मैंने इसको मूव कर दिया तुछी की तरफ अबाउट 100 mm यहां से दूसरी तरफ मूव कर दिया हमने 150 mm अबाउट काउंटर के उपर आगया हमारा इसका साइजिंग यहां से आप देख सकते हो 1000 mm अमारा आना चाहिए कि थोड़ा से बाहर जा रहा है मैं इसको इन्वर्ड मूव कर देता हूं कि पाउजन है इस चाहिए नहीं रखेंगे हम ओके तो हॉप रख दिया हमने अब नेक्स्ट क्या करना है हमें यहां पर हम एक यहां पर हमें एक सिंक देना होगा ठीक है अरिंगमेंट कुछ इस टाइप से रखता हमने तो सिंक का रिंगमेंट लेके चलते हैं यहां पर सिंक रखने के लिए वापस से इंपोर्ट पर गया है और यहां पर आप देखेंगे सिंक ऐलिमेंट आहा है हमारे आप येथिंगल वाला भी रख रखते हो सिंगल वाल याज करना पड़ेगा तो मैं सिंगल वाला रखने के के याँंपे चलाया जाता हम तो अब यह दबल वाले यह आपका सिंगल एलिमेंट वाला है मैं इसको क्लिट करके डाउनलोड कर लेता हूँ क्योंकि एक्ट्वल में जो क्लीनिंग होगी दिश की वाशिंग होगी उसके लिए आपकी पैंट्री उनिट होगी तो हम यहार से सिंगल वाला डाउन्लोड कर लेते हैं कि असके लिए साइन एंग कर लेता हूं में पहले हुआ है ओके मैंने यहां सिंगल वाला डाउन्लोड कर लिया कि यह और बाती सब डबल सिंग है यह भी एक सिंगल सिंग है इसको भी डाउन्लोड कर लेते हैं बैच आते हैं कि यह वाला भी डाउन्लोड कर लेता हूं कि मैं दो तीन डाउन्लोड कर लेता हूं जिसे कि अगर एक सेट आप नहीं हपा है तो उसकी जंगा दूसरा रख जाए है तो इसे मैंने तू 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 त्री डाउन्लोड कर लिया है अब इसको मिनिवाइस करते हैं कि यहां पर जलते हैं उपर आप देश सकते हैं तो सिंक आ रहे हैं हमारे ठीक है इसमें से सेलेक्ट किया हमने अब इसको यहां रेंज किया यहां से हमने इसको रोटेट किया यहां से पीक करके आगे रखा हमने अब सेखाना अब देच्टेटेए यहां से यहां से यापने रखा विखना वा की मैंने पैले एको मुझ टिया रडर एक से लोडख sì आप अगर मूर् सितके अरटिया रघ्रार जैशु गया इसके bottom को हमने इसके top पे रख दिया यह आ गया हमारा इतना करने के वाद मैंने क्या क्या sink को double click किया वापा से double click किया again double click किया यह इसकी edge को पकड़ लिया हमने surface को ने लिया सिफ edges को copy किया इस surface को Ctrl C, escape किया अपने इस counter को double click कर के open किया यहाँ पर जाने का space in place किया आ नहीं राज तो मैंने इसको move करके पहले उपर रख दिया यहाँ के move करके वापस से surface के उपर attach कर दिया अब आप देखते तो surface अलग गया है इसको push करके हमने मीचे down में cut कर दिया ठीक है क्योंकि stink आएगा stink आएगा तो मीचे इसके cut out लगेगा ठीक है अब अगर जैसे मुझे इसका faucet जो होगा चाही नहीं लग रहा है तो मैं mix and match करके उसके कर सकता हूं अच्छा sink हमने कर दिया यहां पर but actual में क्या होगा जो sink हमें cut करना है न इसकी एक margin ली जाएगी पहले अंदर की तरह हमने gap ले लिया 15 mm का अब इस 15 mm वाले को हमने अंदर cut कर दिया ठीक है जिसके उपर आपका sink rest करेगा 15 से 20 mm का gap ले सकता है अच्छा मैंने एक separate element खोल लिया था इसमें से मैंने इसको select किया copy किया ctrl c अब तो यह भी रख सकते थे कॉपी किया यहाँ पे गए इसको delete कर दिया हमने ctrl v किया space इसको हमने rotate किया मने इसको हमसे 여기 कट किया है जा इसको हमाय करते है मैं हमसे को अदे करते हैं इसको स אתה कॉपी कर दिता है कर दो हो कोकर ज्रस कर दिते हैं फाइल पे गए, इंपोर पे गए, इंपोर्ट पे गए, इंपोर्ट किया, और यहां पे रहें, कर दिया हमने, इस पॉंट जो रखा, यहां से फ्लिप किया इसको, इसको ग्रीन आशे के अबवाओ, मूव करके, इसके पॉंट को इस तर्टे के उपर अटेश किया, यहां से मूव किया रड एक्सिस में, और इसको यहां रखा, यहां से मूव किया ग्रीन एक्सिस में, और इसको रखा, आब इसको ऑड़ डवल किया, अब से ओक्ड़ कर रखा, आब से उपर डवल किया, अगें डवल किया, वापके डवल किया, यहां से आधे ने से चाचा, यहां से पॉंट किया, Ctrl-C, Escape किया, यहाँ पर गई, यहाँ पर जाने कि आप पेस्टेंग प्लेस किया हुने, और मैंने इनकी लाइन को एड़ कर दिया, कि इस को मूव तरके पहले मैंने उप़ रख दिया, कि इस को मूव तरके आप कर दिया, इस को मूव दिया, रख दिया, इस को मूव तरके आप है किया, इस सर्फेस को कॉपी करके नीच आले सर्फेस को टाइच कर दिया और इसको डाउन करने से पहले मैंने चारज तरह से गैप लेलिया 20 अम का और अब इसको अंदर डाउन करके कट करके आ रहा हुआ कर दियों का गया जादा ले गया था तैन का ले जाते हैं काली ठीक है सिंग आगया हमारा टैप दिया आगा उसके पर फॉसेट तो दो अलमेंट हमने प्लेस के लिए पर अब रस्रिजरेटर सेच के लाते हैं यह भी मैंने डाउनवड करके रखा हुआ है पहले से कर ठीक है.. तो डूलम प्रॉसेटर में आगे ठाउन्ड करेप प्लेसेच के लिए हम आप eccंच को सुँगे पर इंक करेदा हैं करके लिए अब देक से साइज में प्रॉपर फेट आगया है और कि स्थोड़ा सा बढ़ा ही हो रहा है सेल कर लेते हैं इसको सेंटर से ठीक है अब इस प्रिज के रेस्पेक्ट में आप देख सेंटे है हाइड जादा है अब इसको डॉबल क्लिप किया और इसको मुव कर दिया दाउं इसके लेवल तक देख लेते हैं कितना हा रहा है 200 mm दाउं ठीक है अब इसके होप के ऊपर हमारी चिमनी आएगी तो चिमनी हम यहां से डाउनलोड कर लेते हैं किमनी यहां से डाउनलोड कर लेते हैं कि वैसा तो जाहतर हम यह वाली लेते हैं बट इस केस में हम यह वाली नहीं लेंगे क्योंकि हमारी जो हॉब है उसके उपर ड्रॉर है हम उनको कवर दिखाने चाहरे हैं इसके उपर ड्रॉर नहीं आते हैं यह ली चिमनी के उपर तो मैं यहाली चिमनी ले लेता हूं मैं इसको डाउनलोड कर लिया और इसको हमने इंपोर्ट किया इसको हमने इसको पर टॉप किया दन इस पॉइंट से इसको प्रिक करके शर्टेस्टा कर दिया हमें इसको हमने वाल से अटाश कर दिया हूं की वाल से अटाश कर दो दो फॉप किया जासा दिखराया हमें तोड़ा दान कर दिने थोड़ी सी उपर बल्कुल अटाइच होरी है तोड़ा दान कर देंगे जाप आजाए जिसके थोड़ागा कि अच्छमनी का कलर भी ब्लाक ही टीम पर रखे देंगे उसको भी ब्लाक जाओ देंगे ठीक है कि कि करदे को अच्छा इसी तरीके से आप यहाँ पठ preter के लिए हमें लिए घुच्छा उने हुबहूं कि देंगे इस तरीके से ब्ल्टं के लिए आप को यहां पहरा होगा मैंने डाउल गर करके रखा हूं है पुर्ट स्क मरी कर दढ़ित कि यह वाला देख रहे हैं कि फॉर्णो आप इसकी नाम से चाहो तो सच करके डाउनूड कर सकते हो मैं इसी को इंपोर्ट करूँगा और यह चाहिए तो आप यहां से होता है कि अधर होता है है कि लोगतो क्रह्ट है कि माइक्रोव की नाम साथ्ट में यहां के नाम से एक सेट्रफलम यहां मुझतिछ करिक्र Evans कि वालन के उपन टाइप वाले होते हैं यह आपके बाल्टे वालेвал clairement थेए तो इस ताइप हमने पिक्क किया है, यह आगया आपके, पाइल पे चलके हम, इंपोर्ट, यह आगया, इंपोर्ट के हमने, अभी मैंने इसको रेंडम प्लेच पर रख दिया, देन मैंने इसको इससे प्लेच किया, यहाँ पर रखा, इसको मूव करके आगे लिया आते हम, बेल्ट इन देने के लिए मैंने पहले पीछवाले अलिमेंट पर डबल क्लिक किया, यहाँ खेश, मैंने अंदर की तरफ ओफसेट लिया चको, क्वेंट अनन और यहाली इसको उठागे उपर अका फोर्ट इन पर इसको भी ट्वेंट अनन का गाप दिया, इसको पुछ किया, इसको पुछ किया, इसको मुव किया, यह वाला पॉइंट जो था हमारा और इस पॉइंट पर अटेश कर दिया, इसको बिल्टेंग जो है आपका, बिल्कुल नीचे जमीन से नहीं मिलाते हैं, यह जब भी अटाइश करते हैं, हल्क ऐसे गैप पर रखते हैं, अब यह गैप ज्यादा हो गया, मैं इसको आपको कम कह लेता हूँ, यह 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 लेवल ठीक है, मैं इसको 300 अबम डाउन किया, ठीक है, यह जो आपका लेवल है यह इसकी के लेवल पर आना कही है, इसमें, तो मैंने स्कोप, और इनको सलेक्ट करके डाउन कव दिया, 300 लेवल पर, इसकी को कॉपी करके मैंने उपपर अख्था, 470, इसको पुछ कर दिया है आता है, यह यह को सलेक्ट किया, मूव किया, डाउन, के दबाके शोग किया इसको, यह 61 लिखा रहा है, 60 डाउन जाए हमने, ठीक है, तो इस तरीके सामने, बिल्टर ने रेंज किया, इसके उपर फिर हमारे, कबर्ड जोगरा का रेंजमेंट रहेगा, तो यह तो आप एक पोजिशन यही लॉक कर सकते हो, या फिर आप इसको, इस पोजिशन को, इसके लेवल पर लाके लॉक कर सकते हो, तो इसके लेवल पर लाने के लिए 300 का गयाब देना पड़ेगा हमें, और वाइदवा के यहां से, इसको भी, पूरे को सारी, आप करना पड़ेगा 300, 300, इसको भी, इसको भी, ठीके यह दो, आपकी पोजिशनिंग हो सकती ही, यह जादर बैटा सूट करती है, क्योंकि इसने नीचे फिर हमारे पास, अरेजमेंट समान रखने के लिए, स्पेस मिल जाता है हमें, ठीके तो यह वाला रख लेते हम, उपर फिर हमारे utility space का drawer रहेगा, यह पूरा ही हमारे utility space drawer होने वाला है, तो इसको ऐसी रहन रहन रहते हैं भी के लिए, कोई cut में cut रहे हम, अब इसमें furniture space करना रह गया है, furniture यहां पर हमारे आएंगे, और इसके drawer की cutting रह गया है, वह next session में करेंगे, अच्छा एक चीज़ और यहां पर मैं आपको बताना भूल जा, यहां पर भी हम इस corner में अपना एक dishwasher रहेंगे, इसलिए यहां से space भी हमने लिया हुआ था, इस आटिकल लिया हुआ है, ठीकर नेट का आपका dishwasher का space आएगा, ठीकर तो उधर dishwasher में एक arrange करना होगा, तो वह next class में डालते हैं, आज की session में इतने रखते हैं, बाकी और arrangement इसी तरीके से आप लोग करेंगे, यहां पर आप stairs डाल सकते हो, ठीकर इसी के ओपर कोई fruit basket रख सकते हो, ठीकर इंडक्शन की आज कल, होब इंडक्शन वाले होब आ रहे हैं, आप तो वह भी यहां पर arrange करेंगे हो, ठीक है, तो वह चीज़े आप लोग को arrange कर लेना है, ठीक है, अपर next session में इसका material arrange करना, और बाकी के और further details देना, वह next session में करेंगे हैं, ठीक है?